नमस्कार। psorisis सबसे आम ऑटो इम्यून त्वचा का रोग है जिसमें होम्योपैथी से सफलतापूर्वक इलाज किया जा सकता है। एक मामला जिसमें रोगी पुरुष उम्र करीब 40 वर्ष पहली बार परामर्श के लिए आए थे। वे पूरे शरीर में psorisis से पीड़ित थे। उनके नाखून भी प्रभावित हुए थे और टूटकर गिर रहे थे। त्वचा में दरारें पड़ रही थीं जिसमें खून बहने लगता था, खासकर सर्दियों में समस्या बढ़ जाती थी। इन दरारों से चिपचिपा स्राव हो रहा था, खुजली अधिक थी, रात में खुजली बढ़ जाता था। जब वह सोते हैं तो उनके सिर से पसीना भी आता है। वे प्रोपिनेट एनएफ क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, इनसे कुछ हद तक मदद मिलती है। उन्होंने ठंड के मौसम में पिंडलियों में ऐंठन की भी शिकायत की। psorisis का कोई पारिवारिक इतिहास नहीं था। शारीरिक लक्षण पूछने पर पता लगा कि रोगी शीत प्रकृति का है, ठंड से समस्या बढ़ जाती है। इच्छा मिठाई, मसाले, चिकन खाने की इच्छा रहती है। यौन इच्छा में कमी है। दोपहर की नींद लेने के बाद सिरदर्द होता है, प्यास अधिक है, कब्ज की समस्या रहती है, कमजोरी और थकान महसूस होती है, कभी-कभी सांस लेने में भी परेशानी होती है। मानसिक लक्षण पूछने पर उन्होंने बताया कि मन दुखी रहता है, परिवार से उपेक्षित महसूस करता हूं, यानी कि अलग-थलग महसूस करता हूं परिवार से। मैंने सबके लिए सब कुछ किया, आज कोई मेरी तरफ नहीं देखता। शराब पीने, सांत्वना और धार्मिक गीत सुनने से दुख थोड़ा सा कम हो जाता है। आत्महत्या के विचार आते हैं, लेकिन वह परिवार की चिंता के कारण ऐसा नहीं कर पाते। पूरा मामला सुनने के बाद तीन दवा जो सामने आया था वह था ग्रेफाइटिस, लेकिन उसे मिठाइयों से तीव्र घृणा होती है, जबकि हमारे रोगी इसके विपरीत नेचर के हैं, रोगी को मिठाइयां पसंद है। तो यहाँ ग्रेफाइटिस तो हमारे जहन से पूरी तरह से निकल जाता है। सल्फर दूसरी संभावना थी, लेकिन सल्फर उष्ण प्रकृति का होता है, उसकी समस्या गर्मी से बढ़ती है, जबकि यहाँ रोगी को अत्यधिक ठंड लगती है। कब्ज और सांस लेने की तकलीफ और थकान कैल्केरिया कार्ब की ओर इशारा करते हैं, जो किए गए रिपर्टराइजेशन में तीसरी दवा था। उन्होंने एक मुख्य बात बताई कि डरावनी कहानियों के प्रति एक बड़ी संवेदनशीलता। इस रूब्रिक्स को जोड़ने के बाद कैल्केरिया कार्ब रोगी की मुख्य दवा निकल कर आती है। तो कैल्केरिया कार्ब के पेशेंट में एक आप देखेंगे कि डरावनी कहानी के प्रति संवेदनशीलता रहती है, डरेगा, सुनने का मन भी करेगा, पर वो डर डर के रात में सपने भी देखेगा, रात में फिर उसे बेचैनी होगी उन कहानियों से, खासकर उन डरावनी कहानियों से। बाकी के लक्षण भी मिलाए तो कैल्केरिया कार्ब उनकी दवा बिल्कुल फिट बैठ रही थी और ऐसे में ही कैल्केरिया कार्ब 1000 शक्ति की दो बूंद दिन में एक बार मैंने लेने की सलाह दी। करीब छह महीने में psorisis की समस्या पूरी तरह ठीक हो गई। तो जो तीन दवा आया था जहन में उसमें से सेलेक्ट करना था तो कैल्केरिया कार्ब निकल के आया। तो हर रूब्रिक, हर सिम्टम, मानसिक शारीरिक लक्षण के आधार पर ही आपको दवा का चयन करना होता है। आशा करता हूं आपको यह वीडियो मेरी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।